नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं बहुत अच्छी हूँ और साथ साथ में बहुत बिज़ी भी हूँ। आप लोगों के साथ हर दिन का कुछ ना कुछ शेयर करना मुझे बड़ा अच्छा लगता है। इससे मुझे ना एक फ़ायदा होता है कि मुझे ये समझ में आता है कि मैंने आखिर कुछ आगे बढ़ी कि वहीं पे थी जहाँ पे मैं तीन दिन पहले थी। तो सच बताऊँ, अभी ना सिचुएशन कुछ ऐसा चल रहा है कि कुछ भी अपने फॉरवर्ड में नहीं है। बच्चे का तबीयत भी बहुत बिगड़ गया है और बुखार है, अभी वो दवाई खा रही थी और शाम की समय हो रही है। देखिए थोड़ी थोड़ी लाइट भी चालू हो रहा है और इस समय जो है ना खूब ठंडा हवा देना शुरू कर देते हैं। देहरादून में इस समय काफ़ी ठंडी हो जाती है और मुझे ठंड का बिल्कुल भी आदत नहीं थी, तो मुझे ना बिल्कुल बहुत ज़्यादा ठंडा लगने लगता है। नीचे जो ये जगह देख रहे हैं ना, यहाँ पे जो बिल्डिंग बना रहे हैं वही लोग रहते हैं। थोड़ी थोड़ी कहीं कहीं आग जला के रखे हैं। और पता है यहाँ पे ना बहुत छोटे छोटे बच्चे भी हैं जिनको देखकर मुझे बहुत बुरा लगता है कि इतने छोटे छोटे बच्चे बेचारे कितनी मुश्किल से रह रहे होंगे। तो चलो ये था आज का बाहर का जो सिचुएशन है वो। अब धीरे धीरे हम अंदर की तरफ चलते हैं और यहाँ पे बन रही है खाना। आज मटर और आलू की सब्ज़ी बन रही है। सब्जी में जो है मटर मटर के साथ साथ थोड़ा सा बीन्स वगैरह हमने डाल दिया है। तो जो इस समय होता है ना मिक्स वेज, मिक्स वेज इस समय बहुत टेस्टी भी बनता है और अच्छा भी बनता है। और अगर आप धीरे धीरे जो सब्ज़ी बनती है, इस सब्ज़ी को अगर अच्छे से अगर भूना जाए, अच्छे से अगर पकाया जाए तो टेस्टी काफ़ी होते हैं। कई लोग पूछते हैं कि बिल्कुल कुछ भी नहीं डालते हो तो सब्ज़ी में इतना टेस्टी कैसे बनता है? तो पानी कम डाला करें और उसको तेल में ज़्यादा देर तक अच्छे से भूनना चाहिए, उसी से उसका टेस्ट बढ़ता है। अगर थोड़ा सा भूनोगे और उसमें पानी डाल दोगे या तेज़ आंच में जल्दी पकाने की कोशिश में रहोगे ना तो सब्ज़ी अच्छे से नहीं पकती है। इसी तरह से हमारे ज़िंदगी भी है, जब धीरे धीरे कोई चीज़ होती है, धीरे धीरे हम कोई चीज़ के प्रति आगे बढ़ते हैं ना, तो उसका स्वाद कुछ अलग होता है। और एक ही टाइम में जब हमें सब चीज़ मिल जाती है तो उस चीज़ का ना तो कदर होता है ना तो स्वाद होती है। मम्मी बहुत मदद करती है, सब्ज़ी वगैरह मम्मी ही बना रही है क्योंकि घर में मुझे बहुत ज़्यादा काम हो जाता है और सारे पैकिंग वगैरह पड़ा है, घर का भी हालत एकदम ऐसे ही हो जाता है। तो मेरा काम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अभी सुबह से लेकर शुरू हो जाती हूँ और कब शाम हो जाता है वो पता ही नहीं चलती है। तो ये देखिए अभी मस्त धूप आई है। इस समय जो है ज़्यादा से ज़्यादा काम कर लेने की कोशिश करती हूँ। अभी जब जल्दी जल्दी पहले रोटी बना लूँ, सब्ज़ी बन चुकी है, चाय बन चुकी है, दूध वगैरह गर्म कर लिया है। और रोटी जो है ना मैं तवे में ही सेक लेती हूँ, आप लोगों ने कई बार देखा होगा। और इस तरह से दो चीज़ होती है, एक तो तवा को बार बार ऊपर नीचे नहीं करनी पड़ती है, इससे गैस जो है बर्बाद नहीं होती है। और गैस के ऊपर डायरेक्ट सेकना मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है, तो मैंने तवा में ही देखिए रोटी बनाना सीख लिया है। मुझे पहले ऐसा आता नहीं था, लेकिन शादी के बाद ही मैंने इस तरह से सीखा है, तो मुझे ये बड़ा अच्छा लगता है ये प्रोसेस। और एक एक करके रोटी बनती है, बड़ी टेस्टी बनती है। जैसे जैसे बनती रहेगी वैसे वैसे मैं खाना बच्चों को देती रहूँगी, तो इनकी जो है एकदम गर्मा गर्म रोटी खाने का आदत है। और इसी तरह से जब कोई खाते हैं ना, तो जब देखो कैसे खा रहे हो, क्या खा रहे हो, वो मैटर नहीं करते हैं, आप प्रेम से बना रहे हो, प्रेम से खा रहे हो, वो मैटर ज़रूर करती है। तो आप जब कोई चीज़ मन से दिल से करते हो ना, तो वो चाहे कुछ भी हो, वो अच्छा तो होता है, बनने में खाने में भी अच्छा होता है और हमारे जो बॉडी के लिए भी वो अच्छा होता है। जो फूड साइंस है वो क्या कहती है, वो कहती है कि आप कुछ जो भी बना रहे हो प्रेम से बनाओ। जो चीज़ आप गुस्से से बनाओगे ना, वो चीज़ का स्वाद बिल्कुल भी नहीं बन पाता है। अब जो है ठंडी के समय है और इस बिल्डिंग में ज़्यादा लोग अभी आए नहीं हैं, सिर्फ हम ही लोग और दो तीन और फैमिली यहाँ पे आए हैं। और बिल्डिंग का काम बहुत बचा है, बहुत ज़्यादा काम यहाँ पे चल रहा है अभी भी, तो धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा हो रहा है। अभी भी बाहर की जो लाइटिंग वगैरह वो सब नहीं हुआ है, वहाँ पे बस कनेक्शन दिया हुआ है, लाइट वगैरह नहीं लगाया गया है, तो वो सारे काम बचा है। तो सबसे पहले नाश्ता वास्ता बना लिया, उसके बाद अभी जो है झाड़ू पोछा कर लेंगे। और अभी जो मेरा एक्चुअल शेड्यूल था वो बहुत ज़्यादा चेंजेस हो गया है, कोई चीज़ आगे होती है, कोई चीज़ बाद में होती है। और एक तो ठंडे के बाद हो रहा है, दूसरी बात है कि अभी चीज़ें बहुत ही गड़बड़ हो रखा है। और ये जो दो तीन बॉक्स आप देख रहे हैं, आज का टारगेट यही है कि ये दोनों बॉक्स को खाली करके इनकी जो सामान वगैरह है वो अपनी अपनी जगह पे बस सेट हो जाए। तो इसी तरह से सामान हम लोग सेट कर रहे हैं। बेटी भी बहुत मदद करती है, कभी थोड़ा कैमरा पकड़ लेती है तो कभी काम में मदद कर देती है, क्योंकि अकेले सारा काम करना तो बहुत मुश्किल हो जाता है। और ये यहाँ पे देखिए जो बालकनी वगैरह है, यहाँ पे भी काफ़ी धूल मिट्टी आता है। बाहर आप देख सकते हो, देखिए लेबर वगैरह अभी भी काम कर रहे हैं। और ये सारे जो सामने वाली बिल्डिंग है ना, ये अभी तक आधा से भी ज़्यादा काम इसमें बचा है। तो खाली स्ट्रक्चर बन के रखा है, पूरा काम बचा है, दिन भर इसमें काम चालू रहता है और बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी शोर शराबा होता है। तो रिकॉर्डिंग के लिए भी मुझे एक ऐसा समय चुनना पड़ता है जिसमें आवाज़ थोड़ी कम हो जाए, यानी लंच टाइम पे या रात के समय। और देखिए यहाँ पे ना कैमरे में तो दिखते नहीं है, लेकिन सच नहीं मानेंगे, थोड़ी देर पहले भी मैंने धूल जो है झाड़ू मार के गई थी, उसके बाद भी फिर से इतना धूल जमा हुआ। और इसको भी अच्छे से धो के साफ़ करके रख लेंगे, नहीं तो यहाँ पे ना हर चीज़ गंदा बहुत ज़्यादा हो रहा है। और बेटी कह रहे हैं कि बार बार धोने की क्या ज़रूरत है, तो लेकिन ऐसा है कि अगर नहीं धोएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा। अब जो है थोड़ा सा पोछा मार देंगे, पोछा के भी हालत बहुत ख़राब है, बहुत गंदा हो रखा है।
इसको भी सर्फ में डुबो देंगे तो ये भी धीरे धीरे साफ़ होगा। मुझे जितना लग रहा है इस घर में पूरी तरह से सेटल होने में काफ़ी समय हमें लग जाएगा। और मेरे जो जो शौक़ है, जिस तरह से मैं घर सजाती हूँ, जिस तरह से डेकोरेट करती हूँ या जिस तरह से मुझे इच्छा है डेकोरेट करने का, उसके लिए मुझे थोड़े दिन तक और इंतज़ार करना पड़ेगा। अब जो है थोड़ा सा मैंने रेस्ट ले लिया था बीच में, रेस्ट के लिए लिया था, दूसरे कुछ काम कर रही थी। और इसके बाद जो अलमारी का ये पार्ट है इसमें मैंने गर्म कपड़ों के लिए बना लिया है, तो गर्म कपड़े इसमें रख दूँगी सारे। और ये कंबल वगैरह है, एक दिन मैं मेरा कंबल का कलेक्शन भी आपको दिखा दूँगी क्या क्या लिया है मैंने, क्योंकि मेरे पास ना सच बताऊँ तो कोई भी कंबल वगैरह कुछ भी नहीं था। और एक दो ही चीज़ थे जो पुराने हैं और बाकी सारे चीज़ मैंने यहीं आके लिया, क्योंकि बॉम्बे में बिल्कुल ठंडा होता ही नहीं था, तो मेरे पास कुछ रहता ही नहीं था गर्म चीज़ें। और एक और चीज़ें आपको दिखा रही हूँ, देखिए ये ना काफ़ी पुरानी है, बहुत पुरानी है ये। ये पूरा बैग ना मोतियों से बहुत बढ़िया डिज़ाइन किया गया है, अंदर सिल्क के कपड़े हैं और ये पूरी बैग में ना मोती का काम किया गया है। तो बिल्कुल अलग अनोखा लगा था मुझे, किसी मेले से ख़रीदा था मुझे, तो प्राइस वगैरह याद नहीं है अभी, लेकिन कई साल हो गया इसको। तो मुझे ये बैग ना बड़ा पसंद आता है, तो कई दिनों बाद मैंने इसको देखा, मतलब हो सकता है एक आध साल बाद ही देखा होगा, तो बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैंने सोचा चलो सभी को दिखाती हूँ कैसे है। आप सबके पास इन, इस तरह का बैग है या नहीं है ज़रूर बताना, और प्राइस भी मुझे बता देना ताकि मुझे भी याद आ जाए कि हाँ मैंने कितने में लिया था। और एक बॉक्स देखो बातों बातों में ख़त्म हो गया है, एक बॉक्स का सारा सामान निकाल दिया, जितने कपड़े थे मैंने कपड़े एक बास्केट में कर दिया है और ये बास्केट को भी मैंने अलमारी में रख दूँगी। अब थोड़ी थोड़ी जो कागज़ वगैरह निकलता है, कुछ पुरानी बुक्स निकलता है, बुक्स को भी मुझे एक दिन करना है पूरा साफ़ सफाई। बुक्स ना बहुत ज़्यादा जमा हो गया है, जो बुक्स अभी पढ़ा नहीं जा रहा है या पुराने बुक्स है, छोटे क्लास के बुक्स है, तो वो बुक्स अभी नहीं रखूँगी क्योंकि घर में इतनी जगह नहीं है और बहुत ज़्यादा चीज़ें जमा नहीं कर सकती। और यहाँ पे मेनली सब शॉपिंग बैग और डेली यूज़ के कपड़े मैंने रख दिए थे, जो लास्ट में मैं आ रही थी घर, पुराने घर छोड़ के, तो जो भी हैंगर में इधर उधर लगा था वो सारे कपड़े वगैरह सारे सामान वगैरह मैंने इसमें डाल दिया था, तो वही निकाल रही हूँ। चीज़ें सारे तो आई तो है, लेकिन आ, कौन सा चीज़ें कहाँ मतलब रह गया है, यही एक बात होती है। और ये एक घड़ी मैंने लिया है टाइटन का, इसका कभी मैंने रिव्यू दिखाऊंगी, मुझे बहुत पसंद आया टाइटन का ये घड़ी, लेकिन अभी बहुत <laughs> चल रहा है काम तो इसको रिव्यू अभी नहीं दिखा पाऊँगी। तो आप किस किस के पास इस तरह का टाइटन का ये वाली घड़ी का मॉडल है बताना, और रिव्यू कौन-कौन देखना चाहते हैं वो भी बताना ज़रूर। कुछ एक ख़ास बात है इस घड़ी में जो मुझे बहुत पसंद आया। और ये वाली बॉक्स में ना पूरा टॉयलेटरी का सामान है, कुछ मिक्स चीज़ें हैं, मिसलिनियस चीज़ें हैं, तो वो सारे मैंने खाली कर लिया था। पूरा वीडियो बनाना तो बहुत मुश्किल था, इसीलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही बना रही हूँ। और अब जो है बॉक्स खाली होने के बाद इस बॉक्स को मैं फ़ोल्ड करके रख दूँगी अच्छे से। तो इस तरह का मैंने कई सारे बॉक्सेस जो है खाली कर चुकी हूँ।
और ये सारे बॉक्स वही है जो मैं मुंबई से जब देहरादून आ रही थी तो ये सारे बॉक्स में ही सामान आया था, तो ये बॉक्स मैंने रख दिया था और उसी में ही अभी ट्रांसफ़र किया। अब जो है इस बॉक्सेस का ज़रूरत नहीं पड़ेगी शायद इतना, तो मैं इस बॉक्सेस को सारे को निकाल दूँगी। और देखिए आधा से ज़्यादा काम तो मेरा हो गया, बेडरूम थोड़ा सा साफ़ सफाई तो लग रहा है, लेकिन अभी भी बहुत जगह पे बहुत सारा काम छोटे मोटे बचे हैं। जैसे ये जो बॉक्सेस आप देख रहे हैं कागज़ का, इसमें है होम्योपैथी का दवाई। मैं नॉर्मली एलोपैथी कम लेती हूँ, होम्योपैथी का ही ज़्यादा दवाई लेती हूँ। होम्योपैथी की साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा कम होता है। तो देखिए यही सारे हैं और अभी भी थोड़ा थोड़ा काम तो बचा ही पड़ा है, पर बहुत सारा काम निपट भी गया है। तो आज की वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कुछ भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना। बाय बाय दोस्तों, take care, thank you for watching.